3 फुट में कितने इंच होते हैं। और आज का ये वीडियो केवल इसी टॉपिक पर रहेगा, तो कृपया वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आइए वीडियो को शुरू करते हैं और हम सबसे पहले बात करते हैं कि दोस्तों सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि एक फुट में कितने इंच होते हैं, क्योंकि जब तक आप इसके बारे में नहीं जानते हैं तो आप पता नहीं लगा सकते हैं कि तीन फुट में कितने इंच होंगे। तो आइए इसे विस्तार से जानें और अच्छे से समझें। अगर हम एक फुट और इंच के संबंध की बात करते हैं तो वह कुछ ऐसे हैं। एक फुट बराबर बारह इंच, यानी दोस्तों एक फुट में बारह इंच होते हैं। यानी दोस्तों अगर कोई लंबाई एक फुट की होती है तो इसे इंच में बदलना हो तो इसे बारह से गुना करते हैं और इसका उत्तर बारह ही आता है और इसका मतलब है कि एक फुट में बारह इंच होते हैं। नंबर दो, तीन फुट को इंच में बदलना, यानी दोस्तों तीन फुट में कितने इंच होते हैं अगर इस बारे में बात करते हैं तो वह कुछ ऐसे हैं, क्योंकि अब तक आपको पता है कि एक फुट में बारह इंच होते हैं तो हमारा प्रश्न होता है कि आखिर एक फुट में बारह इंच हैं तो तीन फुट में कितने इंच होंगे। तो आइए इसे अच्छे से समझिए। अगर आप तीन फुट को इंच में बदलते हैं तो इसके लिए आपको तीन को बारह से गुना करना होगा, क्योंकि ऐसा करने के बाद ही आप इसे अच्छे से बदल सकते हैं और समझ सकते हैं। तो आइए गुना करते हुए समझते हैं कि तीन फुट में कितने इंच होते हैं। तीन फुट इंटू बारह इंच बराबर छत्तीस इंच, यानी दोस्तों तीन फुट को जब बारह इंच से गुना किया जाता है तो छत्तीस इंच आते हैं। इस तरह से दोस्तों एक फुट में बारह इंच होते हैं और तीन फुट में छत्तीस इंच होते हैं। इस प्रकार अगर आपके पास तीन फुट की लंबाई है तो उसे इंच में छत्तीस इंच के रूप में मापा जा सकता है। तो आज का ये वीडियो आपके लिए उपयोगी रहा हो तो कृपया वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।